दोस्तों आज आपको दिखाएंगे भुपाल का रेंड़े स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर एक जो की बहुती अच्छी तरह से सुंदर तके साथ बनाएगा है ये देखिए सामने आपको दिख रहा होगा ये है भुपाल का रेंड़े स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर एक का चेतर देखिए कितनी सुन्दर बिल्डिंग बनी है कितना कांच का डेको रसे नक्गाशी है और ये देखिए साफ में यहां पर आप देखेंगे यहांं बच्चों के खेलने का एक बहुत की अच्छा स्थान बनाएगा है एक पे गाम और आप की बच्च्चे स्थान बनाएगा है यहां पर चोटे छोटे से पच्चे के यहां पर चुक्तों के वहीं रहा है घंड़एंबना सकते हैं और में बच्चे को उसको फीड है दूद पिलाने की जगा यहां पर दी गई यह बनाए गई अब आगे चलकर देखते हैं यहां का नजारा यह कोली डोर है जहां से हम निकल कर जाते हैं और यह देखिए यहां पर है प्रतिक्षा वेटिंग रूम वेटिंग हॉल और यह बाहर का नजारा यहां से आप देख सकते हैं यह देखिए और कितनी प्यारी यहां पर डिजाइन लगी हुई है कॉलम बहुत अच्छे बनाए गए च्छत वही बहुत सांदार उपर का और यहां पर जाकर देखिए बहुत अच्छा लाएगा यह देखिए आप को कुछ डिजाइन देखने को मिलेगी उपर का डेकोरेशन देखो आप फ्लॉर का और यह घरी है यहां पर Esteel और यह देखिए प्रश्वारची का मैंगेट बना वा यह चित्रकारी है यह वराहा अतार विश्नु भगवान का और यह देखिए यहां पर और शेर दिखाया गया है क्योंकि यहां पर वन विवाग का छेतर भी है तो शेर यहां पर आपको देखे लोगाइस आज हम आए हैं भोपाल के इस्टेसन नमबर एक पर और देखे पीछे कि कितनी प्यारी कलकरती बनाए गई है यहां पर आर्टिस्ट के द्वारा प्रशाश और यहां पर वरा ओतार रहता है कौन सा विष्णु का आपको देखने को मिलेगा इस आप पर आपको वैसी भूपाल में वन विहार है तो वन विहार में बाग भी हें तो आपको यह हमारे देश का राष्ट्री द्वज देखने को मिलेगा और यह देखिए बहुत ही सुन्दर नजारा यहां का बिल्डिंग जो की रेलवे स्टेशन की है प्लेटफाम नमबर एक की है यहां से बिल्डिंग पुरी कांच से बनी हुई है और यह सामने का नजारा है भुपाल ज लगाया रहे हैं गार्डिनिंग की गई है तो कौन-कौन भुपाल शहर से है और कौन-कौन भुपाल आ चुका है इस्टेशन देख चुका है कमेंट करें लाइक करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद बाई-बाई